हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है मेरे अपने YouTube channel Readable study point में। और मैं हूं राजिद और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Bihar Board के जो 100 मार्क्स का हिंदी है उसका सेवन चैप्टर ओ सदानीरा, ठीक, जो लिखा गया है जगदीशचंद्र माथुर के द्वारा। तो आज मैं उसका सारांश लेकर आया हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया है तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन बजा दे ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ओके, तो चलिए देखते हैं ओ सदानीरा का सारांश। ओ सदानीरा का सारांश जानने से पहले लेखक जगदीशचंद्र माथुर का परिचय जान लेते हैं। ओके, तो जगदीश चंद्र का जन्म 16 जुलाई 1917 ईस्वी में हुआ था और निधन 14 मई 1978 ईस्वी में हो गया था। और इनका जो जन्म स्थान है शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश में, शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश में यूपी में इनका जन्म हुआ था, शाहजहांपुर जगह पर। ओके, चलिए इनके शिक्षा के बारे में जान लेते हैं। शिक्षा एमए अंग्रेजी से किए थे इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। 1941 में आईसीएस परीक्षा उत्तीर्ण किए। परीक्षा के लिए अमेरिका, सॉरी, प्रशिक्षण के लिए अमेरिका गए और उसके बाद बिहार में शिक्षा सचिव हुए। ठीक, फिर आगे इनका जो कार्य है, कार्य जान लेते हैं। सन 1944 में बिहार के सुप्रसिद्ध सांस्कृतिक सांस्कृतिक उत्सव वैशाली महोत्सव का बीजारोपण किया। फिर उसके बाद ऑल इंडिया रेडियो के महानिदेशक रहे, महानिदेशक रहे। उसके बाद फिर उन्होंने सूचना और प्रसार मंत्रालय में हिंदी सलाहकार के पद पर भी कार्य किया। फिर उसके बाद हार्वर्ड विश्वविद्यालय के विजिटिंग फेलो रहे। अति, इसके अतिरिक्त अन्य महत्वपूर्ण कार्यों से जुड़े थे। जो माथुर जी थे वो तो इतना काम किए ही और उसके अलावा भी कई कार्य यानी कई कार्यों से जुड़े हुए थे, कई संगठनों से जुड़े हुए थे। चलिए इनकी अभिरुचि जान लेते हैं कि इनको क्या-क्या चीज़ में रुचि था। जगदीशचंद्र माथुर नाट्य लेखक, नाट्य लेखन, अभिनय और निर्देशक तीनों में ही सक्रिय थे। यानी इनको नाटक लिखना और उसमें अभिनय करना और निर्देशक डायरेक्टर का भी काम इनको करना बहुत ही अच्छा लगता था। तो ये तीनों काम में सक्रिय थे। फिर चलिए देखते हैं इनको कौन-कौन सा सम्मान मिला है। तो विद्या वारिधि की उपाधि से इनको विभूषण मिला, ठीक। फिर उसके बाद कालिदास अवार्ड मिला और बिहार राज्यसभा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ओके, चलिए इनकी कुछ कृतियाँ जान लेते हैं। मैंने जो भी कृति इसमें लिखी है सारी कृति इम्पोर्टेंट है, ठीक। बहुत सारी थी लेकिन कुछ कुछ मैंने छोड़ दिया जो इम्पोर्टेंट नहीं था, और जितना लिखा हूँ उतना ही बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट। ओके, तो सारा याद रखिएगा। भोर का तारा जो प्रकाशित हुआ था 1946 में, ओ मेरे सपने 1950 में, कोणार्क। कोणार्क बुआ बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कोणार्क बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कोणार्क उन्नीस सौ इक्यावन में प्रकाशित हुआ था। फिर उसके बाद बंदी उन्नीस सौ चौवन, शारदिया उन्नीस सौ उनसठ, पहला राजा उन्नीस सौ उनहत्तर, दशरथ नंदन उन्नीस सौ चौहत्तर, कुंवर सिंह की टेक उन्नीस सौ चौवन, गग, गगन सवारी ये उन्नीस सौ अंठावन में प्रकाशित हुआ था। ओके, तो ये सब थी इनकी रचनाएं, कृतियाँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें कोणार्क सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। फिर उसके बाद है शारदिया और पहला राजा और दशरथ नंदी, यानी कोणार्क और दशरथ नंदी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए इसका सारांश जानते हैं। ओ सदानीरा का सारांश जानते हैं जो जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा लिखा गया है। ये एक कहानी है और हमारे बिहार के बारे में ही, बिहार के गंडक नदी के बारे में ही कहानी है, तो इसको अच्छे से समझते हुए चलते हैं। ओके, तो बिहार की गंडक नदी को आधार बनाकर रचित यह निबंध अपनी प्रवाहमयी भाषा में इसके किनारे की संस्कृति और जीवन प्रवाह की अंतर्गत झांकी प्रस्तुत करती है। कहने का मतलब जो हमारे बिहार के गंडक नदी है, गंडक नदी के किनारे जो भी लोग बसे हुए हैं उनका जीवन और उनकी संस्कृति के बारे में और उनके जीवन के बारे में बताया जा रहा है इस निबंध में। ओके, फिर आगे है, इस निबंध में बिहार के पश्चिम चंपारण के कुछ क्षेत्रों का वर्णन किया गया है। लेखक बताते हैं कि उत्तर पश्चिमी बिहार का क्षेत्र पुरानी भी और नवीन भी है। और लेखक कहते हैं कि जो इसमें इसका निबंध में लेखक उत्तर और पश्चिमी बिहार के बारे में ज़्यादातर फोकस डाल रहे हैं। ओके, और बोल रहे हैं कि ये जो भी क्षेत्र है उत्तर बि-, उत्तर बिहार और पश्चिम बिहार का, ये कुछ क्षेत्र पुराना भी है और वही क्षेत्र में कुछ चीज़ नया भी, यानी वो क्षेत्र नया भी है। चलिए कैसे है देखते हैं। यहाँ की भूमि उपजाऊ है, हिमालय से निकलकर बहुत सारी नदियाँ दूर दूर बहती है, जिस रास्ते से कभी बुद्ध कार्य को उपदेश देने जाया करते थे।
और जो बुद्ध थे इन्हीं रास्तों से उपदेश देने जाया करते थे। कभी इस क्षेत्र में घना जंगल था जिसमें वृक्ष के वृक्ष के पेड़ में पानी इकट्ठा रहता था, परंतु जंगल कटते गए, बाद में यहाँ की नदियाँ में बाढ़ आना शुरू हो गया। और पहले यहाँ उतना बाढ़ नहीं आता था, लेकिन जैसे जैसे जंगल कटते गया तो वो पानी का बहाव बढ़ते गया और बाढ़ आने लगा बिहार के उत्तरी क्षेत्र में। चलिए फिर आगे बोलते हैं माथुर जी, यहाँ बारहवीं सदी में से लगभग 300 साल तक कर्नाट वंश का राज्य था, परंतु 1325 में कर्नाट वंश के राजा नरसिंह देव को गयासुद्दीन से मुकाबला करना पड़ा। जो नरसिंह देव थे उनको गयासुद्दीन से मुकाबला करना पड़ा कब? उन्नीस सौ, सॉरी, तेरह सौ पच्चीस में। ओके, इस तरह से हरिसिंह देव हार कर नेपाल भाग गया और जिस कारण हरिसिंह देव ने हार गया और उसको नेपाल भागना पड़ा। पिछले पाँच सात सौ वर्ष वर्षों से थारू और धांगर जातियाँ यहाँ आकर बसी और जो ये जो क्षेत्र बच गया था वहाँ पर पाँच या सात सौ साल पहले एक जा, दो किस्म की जाति आई थी, थार थारू और धांगर, और ये दोनों जाति आकर यहाँ बस गई। ओके, थारू अपने को आदिवासी नहीं मानता है। जो पिछला जो भी पाँच सात साल पीछे, सौ साल पीछे जाइएगा तो उस समय यहाँ पर जब थारू और धांगर जाति आया था तो उसमें से जो थार जा, थारू जाति था वो खुद को आदिवासी नहीं मानता था। वो कहता था कि थारू शब्द थार राजस्थान से निकला मानते हैं। जो थारू लोग हैं वो कहते हैं कि नहीं, ये जो थारू वर्ड है ये आदिवासी का नहीं है, ये थार राजस्थान से निकला गया वर्ड है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। आगे है अठारहवीं शताब्दी के अंत में धांगड़ों को नील की खेती के लिए लाया गया था और जो धांगर लोग थे, धांगर लोग, उनको अंग्रेजों के समय नील की खेती करने के लिए लाया गया था। ओके, फिर आगे है धांगर शब्द का अर्थ ओराव भाषा में, धांगर जो शब्द है उनका अर्थ उरांव भाषा में भाड़े का मजदूर है, यानी भाड़ा पर जो लेबर लाया जाता है वही है उरांव भाषा में धांगर का अर्थ। ओके, चलिए आगे है थारुओं की कला मूलतः उनके दैनिक जीवन का अंग है और जो थारू लोग हैं उनका जो कला है उनके दैनिक जीवन का ही एक अंग है। चलिए देखते हैं कैसे है। जिस पात्र में धान रखा जाता है वह सीक का बना होता है। सीक कई तरह के डिजाइन और रंगों से रंगा होता है। सीक क्या होता है कि कई डिजाइनों से बना होता है और रंगा होता है। सीक की रंग बिरंगी टोकरियों के किनारे सीप की झालर लगा होता है और जो टोकरी होता है रंग बिरंगा उसके आरी आरी सीप का झालर लगा होता है। झोपड़ी में प्रकाश के लिए कलात्मक दीप रखे जाते हैं और प्रकाश के लिए झोपड़ियों में एक डिजाइनिंग वाला दीपक रखा जाता है। एक कला पूर्ण पूर्ण टोकरी में भोजन रखा जाता है। एक कलापूर्ण टोकरी में भोजन रखा जाता है। दोनों हाथों में कटोरी ली कटो सॉरी टोकरी लिए नई नवेली दुल्हन अपने प्रियतम के लिए उलेऊ लेकर जाती है और जो भी नई नवेली दुल्हन होती है वो अपने प्रि, प्रियतम के लिए यानी पति के लिए कलौ यानी खाना जो होता है वो लेकर उसी टोकरी में जाती है। फिर आगे है बेतिया राज की जिम्मेदार जमींदारी में तो अंग्रेजों अंग्रेज तो ठेकेदार बन गए। जो बेतिया में जमींदार का राज था उस समय अंग्रेज क्या बन गए, ठेकेदार बन गए। ओके, फिर उसके बाद है उन्नीसवीं सदी में नील की खेती का विस्तार क्या, नील की खेती से रंग तैयार किया जाता था। सभी किसानों को 20 कट्ठा जमीन में से तीन कट्ठे में नील की खेती करना अनिवार्य था। नील की खेती से खेत खराब हो जाता है, इसलिए किसान लोग ये खेती नहीं करना चाहते थे। लेकिन अंग्रेज ने एक नियम बना दिया कि जिसके पास 20 कट्ठा जमीन है, 20 कट्ठा खेत है, उसमें से तीन खट्टा में कट्ठा में नील की खेती करना जरूरी है। ओके, चलिए आगे है अंग्रेज शादी विवाह में नजराना वसूला जाता था। बीमार पड़ने पर हाथी खरीदने के लिए भी वसूली होता था। और जब भी कोई शादी ब्याह होता था अंग्रेज लोग नजराना उछलते थे और उसके बाद अगर कोई अंग्रेज का अफसर बीमार पड़ गया तो उसके लिए चंदा वसूला जाता था, हाथी खरीदना है उसके लिए चंदा वसूला जाता था। ओके, फिर आगे है उस समय दक्षिण बिहार में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत तेज हो गया था। अंग्रेज यह नहीं चाहते थे कि ये बागी विचार उनके मुनाफे वाले इलाके में पहुंचे, इसलिए अंग्रेजों ने गंगा पर पुल नहीं बनवाया। और अंग्रेज लोग तो बहुत ही चालाक थे, उन्होंने क्या किया कि गंगा पर कोई पुल नहीं बनवाया। क्यों? क्योंकि गंगा के इस पर जो बिहार क्षेत्र में है वहाँ पर आंदोलन छिड़ गया था अंग्रेज़ों के खिलाफ, तो वो नहीं चाहते थे कि ये आंदोलन हमारे मुनाफे वाले क्षेत्र में आए, इसलिए उन्होंने पुल ही नहीं बनवाया। ओके, फिर लेखक बताते हैं कि उन्नीस सौ बासठ में तीर्थ यात्रा पर निकलते और वे रामदयाल शाह, हरवंश सहाय और रामनवमी प्रसाद के संपर्क में आए आए। जो लेखक थे वो तीर्थ यात्रा पर निकले और उन्होंने रामदयाल शाह, हरवंश सहाय, रामनवमी प्रसाद के संपर्क में आए और राजकुमार शुक्ल की तो 1930 में मृत्यु हो गई थी। और जो एक राम कुमार शुक्ल थे शुक्ल थे, जिनके कारण चंपारण सत्याग्रह और असहयोग आंदोलन ये सब संभव हो पाया था, तो उनकी तो मृत्यु हो गई थी। फिर आगे है, किसानों की सहायता के लिए गांधी जी ने भीतिहरवा गांव में रहने लगे और अंग्रेज के जुल्म सहते हुए किसानों के सहायता के लिए गांधी जी क्या किए कि वो भीतिहरवा गांव में रहने लगे। उन्होंने चंपारण में कुछ ग्रामीण विद्यालयों की स्थापना की, जिसमें बरहरवा, मधुबन और भितिहरवा था। इस शिक्षा का आदर्श यह था कि इससे कोई नाप तौल पाठ्यक्रम चालू न किया जाए, क्योंकि गांधी जी ने लीक से हटकर चलने का काम किया था और गांधी जी चाहते थे कि यहाँ पर कोई भी नाप तौल वाला पढ़ाई स्टार्ट न हो। ओके, चलिए आगे देखते हैं। आगे है कि वर्तमान शिक्षा पद्धति खौफनाक है। मैं ऐसी शिक्षा चाहता हूँ कि जिसमें बच्चे ऐसे पुरुष स्त्री के संपर्क में आए जो संस्कृति और चरित्र जिनका निष्कलुष हो। ठीक, गांधी जी ये चाहते थे। फिर उसके बाद है भितिहरवा गांव के आश्रम में के विद्यालय में शिक्षा देने के लिए लेख गांव के पुंडलिक को बुलाया गया। एक पुंडलिक था जिस जो लेख गांव का था, उनको बुलाया गया शिक्षा देने के लिए विद्यालय में। गंडक नदी के किनारे कई तीर्थ स्थल है। कुशीनगर, लौरिया, नंदनगढ़, अरेराज, केसरी, जानकीगढ़ और वैशाली, ये सब बिहार के गंडक किनारे का तीर्थ स्थान है। ओके, लौरिया नंदनगढ़ और सी स्तंभ दोनों नज़दीक ही है और जो लौरिया नंदनगढ़ और सी स्तंभ ये नज़दीक ही है। फिर आगे है कि अशोक का सबसे कलापूर्ण स्तंभ यही लौरिया के समीप पाई नदी पाई नदी है, ठीक, पाई नदी के पास है, जो भितिहरवा होते नेपाल जाती है और उधर से ही क्या होता है कि नेपाल जाया जाता है। इसी रास्ते भगवान बुद्ध लुम्बिनी नेपाल जाते थे और इसी रास्ते से जो बुद्ध भगवान थे वो लुम्बिनी जाया करते थे, लुम्बिनी से होते हुए नेपाल, ठीक। बेतिया नगर के चार मील दूर एक जंगल से एक मील चलने के बाद लेखक मन के किनारे पहुँचता है और लेखक मन के किनारे चार, बेतिया से चार किलोमीटर एक जंगल है, वहाँ से एक मील चलता है तब पहुँचता है। विशाल ताल के बीच में द्वीप और तीन ओर जल राशि, और वहाँ पर बहुत अच्छा है कि एकदम विशाल ताल है और द्वीप के बीच में मतलब मानो कि तीनों तरफ़ से जल राशि, जल ही जल है, ठीक। नौका बिहार विहार को निकले, नौका विहार को निकले, नौका आगे निकलती निकली, बीच में पहुँचने पर नाविक ने कहा जल पी लीजिए। और जब लेखक अपने दोस्तों के साथ बीच में पहुँचे तो लेखक को जो नाविक था, नाव चलाने वाला था, उन्होंने कहा कि जल पी लीजिए, स्वास्थ्य वर्धक है और ये जो गंडक का जल है ये स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, इस जल को पी लीजिए, ठीक। फिर आगे गंडक घाटी के योजना की नहर नहरों तटबंध बनाना बनाया गया, भौशालोटन से नहरों का निर्माण चालू और यहाँ बिजली हेतु तारों का जल फैलाया, जाल फैला, सॉरी यहाँ पर जाल होगा, जाल फैलाया जा रहा है, ओके। और यहाँ बिजली के लिए भी जो तार का है वो उसका जाल फैलाया जा रहा है। मैं मन ही मन नमस्कार करता हूँ इन इंजीनियर, विश्वकर्मा और मजदूरों को का जो भगवान के इस नूतन विराट रूप के विधाता है। और फिर लेखक कहते हैं कि जिनकी बुद्धि और परिश्रम का गाथा कवि करे या न करे, लेकिन जिनकी बनाई मूर्तियाँ में प्राण का संचार होता ही सदियों से भगन मंदिर ज्योतित हो उठे, ओके। तो यहाँ पर ये समरी खत्म होता है। देखिए ये एक निबंध अजीब टाइप का था, थोड़ा कम समझ में आएगा, लेकिन दो चार बार वीडियो देखिए तो अच्छे से समझ में आ जाएगा, ओके। क्योंकि ये थोड़ा अजीब ही कहानी है, बिहार के बारे में है, ओके। तो thank you for watching this video, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया है तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बजा दें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे, ओके। और जो भी ट्वेल्थ का Bihar Board का हिंदी सब्जेक्ट का तैयारी करना चाहते हैं वो मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएं और प्लेलिस्ट में एक प्लेलिस्ट बना हुआ है हिंदी ट्वेल्थ क्लास के नाम से, वो जाकर वहाँ से आप सारा वीडियो देख सकते हैं हिंदी का। ओके, तो देख लीजिए। आज भर के लिए इतना ही। गुड बाय, गुड लक, जय हिंद।